नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam cracker night. सभी को नमस्कार। और इस वीडियो के अंतर्गत अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे राजस्थान के अंतर्गत 1857 की क्रांति। 1857 की क्रांति संबंधित जितने प्रश्न बनते वो सारे अपन इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चाहे आप तैयारी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो राजस्थान की, तो सभी के लिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। तो वीडियो का आप पूरा देखें और मैं आपको जो क्वेश्चन कराऊंगा उसमें से आप कितने क्वेश्चन सही कर सकते हैं, आप अपनी तैयारी को जान सकते हैं, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके पास में ओनली फॉर पाँच सेकंड ही रहेंगे, तो पाँच सेकंड में आपका आंसर कमेंट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, best of luck. First question है, किस छावनी के सैन्य किस छावनी के सैनिक दस्तों ने 21 अगस्त 1857 को चलो दिल्ली मारो फिरंगी के नारे की बगावत की? तो फटाफट से इसका आंसर कमेंट कर दे। चलिए स्टार्ट now. Okay, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका एरियनपुरा छावनी, ठीक है। पाली में पड़ती है एरियनपुरा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? Option A. Next, 1857 की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला कौन था? अंग्रेजों की और जोधपुर दोनों की संयुक्त सेनाओं को किसने हराया था? तात्या टोपे, टोंक के नवाब वजीर खां, महाराजा राम सिंह या फिर आवा के ठाकुर कुशाल सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आवा के ठाकुर कुशाल सिंह। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट, राजपुताना के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया? करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है? राजपुताना के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन डी, कोटा। क्या होगा यहाँ पे? Kota. Correct answer option D, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 28 मई 1857 को नसीराबाद से राजस्थान में सर्वप्रथम विद्रोह का प्रारंभ हुआ। ये राजस्थान के किस जिले में है? इससे संबंधित जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हुए मैं आपको हर प्रकार की क्वेश्चन करवा दूंगा। चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? अजमेर। नसीराबाद किसमें आता है? अजमेर में। और यहीं से राजस्थान में 1857 की क्रांति भड़की थी 28 मई 1857। इस डेट को आप जरूर ध्यान में रखें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेज कप्तान जिसका शव आवा किले के बाहर लटका दिया गया, ठीक है, किसका सिर काट करके आवा के किले के बाहर लटका दिया गया था, उस अंग्रेज का आपको नाम बताना है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? Very important question.
तो यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, मेक मोशन का। Correct answer option D. Next question, Charles Metcalfe के रेजिडेंट थे, कहाँ के रेजिडेंट थे? ठीक है, कहाँ के रेजिडेंट थे ये? दिल्ली के। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे option D, Delhi. Very important question है ये, ठीक है, दिल्ली करेक्ट आंसर। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में आवा का विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ? राजस्थान में तो ये हो जाएगा आपका ठाकुर कुशाल सिंह, अति महत्वपूर्ण है ठाकुर कुशाल सिंह, ठीक है, correct answer option D. Next question है, अठारह सौ सत, अठारह सौ सत्रह, अठारह सौ अठारह के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी रियासत प्रथम थी जिसने अंग्रेजों के साथ संधि की? पहली रियासत, अंग्रेजों के साथ संधि करने वाली पहली रियासत कौन सी थी? करौली। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा आपका? ऑप्शन ए यहाँ पे हो जाएगा right answer, Karauli, Karauli. Next question, Jodhpur राज्य के किले को अठारह सौ सत्तावन में आवा में क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया, ठीक है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? मेक मोशन। क्या होगा? मेक मोशन। जोधपुर राज्य के किलेदार मेक मोशन को अठारह सौ सत्तावन में आवा के क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया। राइट आंसर ऑप्शन डी, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जितने भी रियासतें थी उसमें जो भी आपके <clears throat> ये जो भी जीत जीते गवर्नर जनरल उनको आपको, और जो पॉलिटिकल एजेंट थे उनको आपको जरूर याद करना, पॉलिटिकल एजेंट पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्वकर्ता कौन था? कोटा में, ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये कोटा वाला तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है कोटा वाला, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जयदयाल व मेहराब खान। करेक्ट आंसर क्या है? Option B. Next question है, करौली राज्य और अंग्रेजों के मध्य संधि कब की गई? पहली संधि हुई थी राजस्थान में, और कब हुई थी ये? ये संधि हुई थी मित्रों नवंबर 1817 में। कब हुई थी? नवंबर 1817। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? Option A. Next, Rajputana के किस एकमात्र रियासत के साथ अंग्रेजों ने बाइबल को साक्षी मानकर संधि की थी?
तो कौन सी रियासत थी ये? भरतपुर रियासत। करेक्ट आंसर होगा option A Bharatpur. Very very important question. Next question, Siddharaj Dadda कौन थे? करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? सिद्धराज डड्डा कौन थे? जैन विद्वान, कूटनीतिज्ञ, शिक्षा शास्त्री या फिर गांधीवादी एवं सर्वोदय नेता। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा यहाँ पे, गांधीवादी एवं सर्वोदयी नेता। Correct answer option D. Next question है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में प्रथम विद्रोह कहाँ हुआ? तो ये नसीराबाद में हुआ था। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर, नसीराबाद अजमेर, 28 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्रह सॉरी अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में अंग्रेज सो, सो, के नेतृत्व में सेना अजमेर भेजी? ठीक है, वेरी Important Question है। ठीक है, ये वेरी वेरी Important Question है। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तख्त सिंह थे। और किसके नेतृत्व में इन्होंने अजमेर में सेना भेजी थी? वेरी Important Question. चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का? ठीक है, राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन ए। ठीक है, option A Kushal Raj Singhvi, correct answer option A. चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली रियासत कौन सी थी जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत हस्तगत हुई? क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, ठीक है, करौली। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, option C right answer Karauli. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्बाहेड़ा पर अधिकार करने में अंग्रेजों की मदद किस राज्य की सेना ने की? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका मेवाड़। ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? Option B Mewar, correct answer. उस समय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ के शासक कौन थे? फटाफट से एक बार कमेंट करके जरूर बताएँ मेवाड़ के शासक कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुआड़ा भीलवाड़ा स्थान पर तात्या टोपे की सेना का मुकाबला किस अंग्रेज अफसर की सेना से हुआ? क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर फटाफट से कमेंट करें।
ठीक है, महाराणा स्वरूप सिंह थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वहाँ के शासक मेवाड़ के, और वहाँ के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? साबर्स। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? कुआड़ा भीलवाड़ा स्थान पर तात्या टोपे की सेना का मुकाबला किस अंग्रेज अफसर से हुआ था? जनरल रॉबर्ट से। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे option D correct answer, option D. चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर लीजन के सैनिकों ने किस छावनी में क्रांति का उद्घोष किया था? जोधपुर लीजन ने, बिल्कुल जो ऑप्शन आपको दे रखे इसमें से आसान सा ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे option C Arianpura, Arianpura correct answer. Next, निम्नलिखित में से कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? कोटा में, ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कोटा वाला। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Jai Dayal. Correct answer option C Jai Dayal. Next, Awa के ठाकुर कुशाल सिंह को किस ठिकाने द्वारा शरण दी गई? ठीक है, राइट आंसर होगा option D Kotharia. Correct answer option D. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान मेजर सॉरी मेजर बर्टन और उसके दो पुत्र कहाँ मारे गए? ठीक है, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान मेजर बर्टन और उसके दो पुत्र कहाँ मारे गए? तो ये मेजर, मेजर जो बर्टन है ये कहाँ का पॉलिटिकल एजेंट था? प्रकाश जांगीड़। ठीक है, प्रकाश जी का ऑप्शन डी, सूरज किरण जी का डी। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे बिल्कुल डी करेक्ट आंसर है। ठीक है, Kota correct answer Kota. Next question है, निम्नलिखित में से किसने राजपुताना की देसी रियासतों के साथ 1817 और 18 के अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? ठीक है, जो भी चैनल पे न्यू है तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और उन सभी का welcome. Prakash ji अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। जो भी चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब जरूर कर लें। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 23 का right answer option A Charles Metcalfe. Correct answer option A. चलिए जी, बिल्कुल सही आंसर, thank you. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी देसी रियासत ने ब्रिटिश सरकार के साथ सबसे अंत में प्रत्यर्पण संधि की? अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर। चलिए जल्दी से आंसर कमेंट कर दें।
ऑप्शन ए। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में स्वतंत्रता की आज़ादी का गढ़ किसे कहा जाता है? राजस्थान में स्वतंत्रता की आज़ादी का गढ़ किसे कहा जाता है? ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी भीलवाड़ा को। किसको कहा जाता है? Bhilwara. Correct answer option B Bhilwara, Bhilwara होगा यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, भीलवाड़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में ब्रिटिश सरकार का कार्यालय स्थित था। दो कार्यालय थे इनके, एक ऑप्शन में आपको केवल एक मिला है, तो कौन सा होगा यहाँ पे? ऑप्शन डी, डी हो जाएगा। ठीक है, माउंट आबू। ठीक है, दो शाखा थी, एक तो अजमेर में थी, एक आबू में थी। गर्मी में, गर्मियों में कहाँ रहते थे ये? तो गर्मियों में रहते थे आबू में और सर्दियों में अजमेर में। ठीक है, 1832 में हुई थी इसकी स्थापना अजमेर में, 1845 में यहाँ पे ट्रांसफ़र हुई आबू में। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका Jhunjhunu. Correct answer option B Jhunjhunu. Okay, video को भी लाइक जरूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? अति महत्वपूर्ण था ना, Maharaja Takht Singh. Correct answer option A Takht Singh. Next, Awa के युद्ध में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या कर दी गई थी? तो आवा के पॉलिटिकल एजेंट यानी कि जोधपुर, तो जोधपुर के कौन थे फिर? तो जोधपुर का हो जाएगा आपका मेक मोशन। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। बिल्कुल आप सभी का यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को किस अंग्रेज शासक ने आवा पर आक्रमण किया? 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को इस अंग्रेज शासक ने आवा पर आक्रमण किया था। ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? ऑप्शन फटाफट से कमेंट करें। ऑप्शन डी होगा कर्नल होम्स, बिल्कुल सही है, कर्नल होम्स यहाँ पे राइट आंसर, कर्नल होम्स। ठीक है, यहाँ पे लूटपाट की इन्होंने बहुत ज़्यादा। Good morning. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में रियासतों पर प्रभावी नियंत्रण स्थापित करने के लिए एजेजी, एजीजी का पद सर्जित किया गया। एजीजी मतलब एजेंट टू गवर्नर जनरल। ठीक है, तो इसका पद है कब सर्जित किया गया था?
जिनको पता नहीं है तो उनको बता देना चाहता हूँ, Rajasthan Gk की जो क्लास होती है सुबह आठ बजे और शाम को आठ बजे, ठीक है? दिन में दो बार होती है, सुबह आठ बजे और शाम को आठ बजे। चलिए यहाँ पे क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ बत्तीस, अठारह सौ बत्तीस correct answer option A. Next है, भारत की स्वतंत्रता के समय बीकानेर राज्य के शासक, क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी महाराजा शार्दुल सिंह। ठीक है, और जो एकीकरण तो एकीकरण हुआ था उस समय भी सबसे पहले जो विलय पत्र है उस पर सबसे पहले इन्होंने हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेखावाटी में शांति एवं बनाए रखने के लिए बनाए रखने के नाम पर शेखावाटी ब्रिगेड की स्थापना हुई थी। झुंझुनू में हुई थी, कब हुई थी ये? शेखावाटी में शांति और व्यवस्था बनाए रखने के लिए शेखावाटी ब्रिगेड की स्थापना हुई थी अठारह सौ पैंतीस में। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी अठारह सौ पैंतीस। नेक्स्ट, भारतीय स्वतंत्रता के समय जोधपुर राज्य का शासक कौन था? तो ये आ जाएगा आपका तख्त सिंह। ठीक है, ये रिपीट हो गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी। जो भी रिपीट होते समझ लीजिए वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, वो कई बार पूछ लिए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option C correct answer Jai Dayal. बिल्कुल सभी का यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में कितनी ब्रिटिश छावनियाँ थी? सूरज जी, प्रकाश जी, बनवारी जी, मुकेश जी, बिल्कुल सभी का यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन डी, या बोल सकते हैं छह छावनियाँ थी। कितनी करेक्ट आंसर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ के एजी यानी कि governor agent to governor general कौन थे? ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये कई बार पूछा गया है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। ठीक है, कई बार पूछ लिया गया है क्वेश्चन, तो यहाँ पे हो जाएगा जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। ठीक है, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस यहाँ के क्या थे? एजीजी थे। बिल्कुल सभी का यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस ने किस अधिवेशन में देसी रियासतों में स्वतंत्रता संघर्ष प्रारंभ करना स्वीकार किया? कौन सा अधिवेशन था ये?
तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हरिपुरा अधिवेशन 1938। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, बिल्कुल सभी का यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट, निम्न में से किसने राजपुताना की देसी रियासतों के साथ 1817-18 के अधीनस्थ संधि की बातचीत की? तो ये करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट कर दे, रिपीट हो गया। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट, कुशाल सिंह की पराजय के बाद ब्रिटिश सेना ने आवा पर कब्जा किया था, कब किया था? ठीक है, अभी तो कंप्यूटर का तो अभी नहीं हुआ, लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको एक काम करना होगा, अभी बता देता हूँ। चलिए क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर पहले, तो इसका राइट आंसर फटाफट से एक बार कमेंट कर दें। ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर, ऑप्शन ए 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन करेक्ट आंसर, 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन। ठीक है, अगर जिनको टेस्ट सीरीज देखनी है कंप्यूटर की तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको नीचे की नीचे निकालना है। ठीक है, आप नज़र नहीं आएगी और नीचे का आपको इस प्रकार का जो सिंबल आएगा उस पर क्लिक करोगे तो नीचे आ जाएगी आपकी कंप्यूटर सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज आ जाएगी, जिसमें मैंने सिलेबस फर्स्ट क्लास में सिलेबस बताया है, उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे आपको टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। ठीक है, अभी मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, तो लास्ट तक देखते रहिए, मैं अभी आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर के शासक। फटाफट से एक बार कमेंट कर दे सभी। राइट आंसर होगा option D Bhagwant Singh. Bhagwant Singh correct answer है यहाँ पे, भगवंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपुताना एजेंसी की स्थापना कहाँ और कब हुई? कब और कहाँ हुई राजपुताना एजेंसी की स्थापना? ये हो जाएगी आपकी, कमेंट करिए फटाफट से, 1832 में अजमेर में। राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, भरतपुर एवं अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियां की थी। अलवर और भरतपुर, भरतपुर और अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि कब की थी? ठीक है, राइट आंसर होगा यहाँ पे सितंबर नवंबर 1803। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में पहला विद्रोह कब और कहाँ हुआ?
अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद अजमेर में। Correct answer option C. Next है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय agent to governor general in Rajputana कौन था? तो ये हो जाएगा Lawrence, George Pethick Lawrence. Correct answer option A. Option D नहीं होगा, ऑप्शन ए होगा, ए होगा, इसको जरूर ध्यान में रखिए। यहाँ पे हिंदी में दे दिया है इस प्रकार से ये ए जी जी, ठीक है, correct answer option A. Next, निम्नलिखित में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह का नेतृत्व करता था? तो जयदयाल हो जाएगा। ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्न में से किस स्थान पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान में एक मोशन मारा गया? ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? मेक मोशन मारा गया। कब मारा गया था, कहाँ मारा गया था? ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी, आवा, पाली में है ये, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें ये अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ के शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के संदर्भ में ये किसने कहा? इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़े और आंसर कमेंट करिए। ये आपके सामने क्या है, ये कथन ये दे रखा है, स्टेटमेंट, ये किसका स्टेटमेंट है? तो ये हो जाएगा महमूद अली बेग, बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल करेक्ट आंसर सभी का। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option D. Next, Rajasthan के किस राज्य ने क्रांति के समय कोटा माराव की सहायता की? कोटा के जो राम सिंह द्वितीय थे उनकी सहायता किसने की थी? करौली के मदन पाल ने। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? Option C, option C correct answer. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैरकपुर की छावनी के प्रमुख क्रांतिकारी कौन थे? मदन पाल, बिल्कुल सही आंसर भी कर दिया यहाँ पे मदन पाल सही है। बैरकपुर की छावनी के प्रमुख क्रांतिकारी कौन थे? मंगल पांडे, ठीक है, मंगल पांडे ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट है, नीमन नीमच से भागे अंग्रेज महिलाओं व बच्चों को किस गांव में सबसे पहले शरण मिली?
डोंगला ग्राम, करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, बिल्कुल सभी का यहाँ पे करेक्ट आंसर डोंगला। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की लोक देवी माने जाने वाली जिसकी मूर्ति में अंग्रेजों ने ले गए, वेरी Important Question है, ठीक है, फटाफट से इसका आंसर कमेंट करें। अठारह सौ सत्तावन क्रांति की लोक देवी कौन सी है? कितने सिर है और कितने हाथ है ये भी बता दीजिए, कितने सिर और कितने हाथ है इस देवी के? सुगाली माता, बिल्कुल सही आंसर है इसका करेक्ट आंसर। इसके कितने हाथ और कितने सिर है ये भी बता दीजिए। सुगाली माता, बिल्कुल ऑप्शन बी आपका सही आंसर। दस सिर चौवन हाथ बिल्कुल सही है, ठीक है। दस तो कितने क्या थे सिर और चौवन क्या थे हाथ, किसने बताया यहाँ पे? प्रकाश जी ने, बिल्कुल ठीक है। दस सिर और चौवन हाथ है यहाँ पे इस माता की, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में आश्रित पार्थक्य की नीति के तहत राजपूत राज्यों से किसने संधियां की? लॉर्ड हेस्टिंग्स, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे Lord Hastings, option D. Next है, राज्य के किस अभिलेखागार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लगभग 200 विद्रोही सैनिक सैनिकों की सूची उपलब्ध है? वेरी इंपॉर्टेंट, अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। राज्य के किस अभिलेखागार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लगभग 200 विद्रोही सैनिकों की सूची उपलब्ध है? कौन सा संग्रहालय है? ठीक है, वीडियो अच्छा लग रहा है, हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजस्थान राज्य, राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर, ऑप्शन डी सही आंसर। नेक्स्ट है, तात्या टोपे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कितनी बार राजस्थान में आए थे? ठीक है, तो एक बार वीडियो को लाइक आप जरूर कर दें, आपके लिए मेहनत करके ये क्वेश्चन तैयार करते हैं, तो आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ लाइक का बटन दबाना है और वीडियो का आपको देखना है। अगर उस लाइक का बटन भी आप नहीं दबाना चाहते तो कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? दो बार राजस्थान में आए थे, दो बार, correct answer option B. Next question है, आयो अंग्रेज मुल्क रे ऊपर, इसकी रचना किसने की थी? इस ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई थी?
बांकीदास ने। किसने की थी? Bankidas. Right answer option B, Bankidas. ठीक है, बिल्कुल भीलवाड़ा और बांसवाड़ा में आए थे। बिल्कुल प्रकाश जी ने यहाँ पे आंसर भी किया है कि दो बार आए थे भील बांसवाड़ा में, सही आंसर। नेक्स्ट है यहाँ पे, किस किले के मुख्य दरवाजे पर अंग्रेज अधिकारी मेक मोशन का सिर लटका दिया गया? क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर। हो सकता है आपका किसी का वीडियो पीछे चल रहा हो, एक बार वीडियो का आप बंद करके और दोबारा से रीस्टार्ट कर लीजिए वीडियो को, ठीक है। आपके जो आंसर आ रहे हैं वो लेट आ रहे हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सत्तावन का राइट आंसर, यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आवा का किला। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, लोहागढ़, लोहागढ़ नहीं है, right answer option C. Next है, मेहराब खां एवं जया जयदयाल खां ने कहाँ का नेतृत्व किया? ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मेहराब खां और जयदयाल ने, तो ये आ जाएगा आपका कोटा, ठीक है। और एक बात का आप जरूर ध्यान रखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो कोटा है ये कोई छावनी नहीं थी, ठीक है, ये छावनी नहीं थी, यहाँ पे जन आंदोलन हुआ, करेक्ट आंसर, ठीक है, जन आंदोलन हुआ है यहाँ पे, कोई सैनिक सैनिक छावनी नहीं थी। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। चलिए यहाँ पे क्या पूछा गया है, राजस्थानी लोकगीतों में किस युद्ध को गोरो एवं कालो के युद्ध के नाम से जाता है? ऑप्शन को अच्छे से पढ़े और आंसर करें, ठीक है। आंसर यहाँ पे जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पे ठा कर लीजिए, ठीक है। ठाकुर कुशाल सिंह व मेक मोशन के बीच जो युद्ध हुआ था उसी को गोरे व काले का युद्ध कहा जाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? Option B. Next, किस आयोग की सिफारिशों पर ठाकुर कुशाल सिंह को रिहा किया गया? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फटाफट से एक बार कमेंट करें। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मेजर टेलर आयोग बनाया गया था इसके लिए, ठीक है, और उनको निर्दोष बता दिया इस टेलर आयोग ने, किसको? कुशाल सिंह को रिहा कर दिया गया। वेरी इंपॉर्टेंट है ये, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिथोरा के युद्ध में आवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जोधपुर के राजा तख्त सिंह व कैप्टन हीथकोट को पराजित किया। वर्तमान में बिथोरा किस जिले में स्थित है? ठीक है, जिस क्वेश्चन में बहुत सारी आपको जानकारी मिल सकती है अगर आप इसको अच्छे से देखेंगे तो। ठीक है, बिथोरा के युद्ध में आवा के ठाकुर कौन से? कुशाल सिंह, यहाँ पे यह भी दे रखा है। और ये कब हुआ था? ये युद्ध अठारह सितंबर अठारह सत्तावन को हुआ था। और जोधपुर के राजा कौन, यहाँ के शासक कौन थे? तख्त सिंह थे। कैप्टन यहाँ के कौन थे? हीथकोट। अब ये यहाँ, यहाँ पे इतनी सारी जानकारी यहाँ पे आपको मिल चुकी है। अब आपको इसमें से क्या एक क्वेश्चन ये बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया और एक पाँच, पाँच क्वेश्चन बन रहे हैं इस एक क्वेश्चन से। तो इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे? बिथोरा कहाँ, कौन से जिले में है? तो आपका राइट आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही आ रहा, आ रहा है सभी का, पाली में है। कहाँ पे है ये? Pali. Right answer Pali Rajasthan. Ramesh Devendra ji का ऑप्शन ए, बनवारी जी का, प्रदीप जी का, बनवारी जी, बिल्कुल सबका यहाँ पे सही answer option A. Next, Rajasthan में सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत, डेट बतानी है इसकी। रमेश जी अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जो भी पहली बार आए हैं तो चैनल को फटाफट से एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। पास में जो घंटे वाला बटन है उसको जरूर दबा लें। करेक्ट आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही है आपका 28 मई अठारह सौ सत्तावन, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के संचालन हेतु आजाद मोर्चा का गठन कहाँ हुआ? तो ये हो जाएगा आपका जयपुर। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? जयपुर। आजाद मोर्चा का गठन कहाँ हुआ था? जयपुर। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नसीराबाद छावनी में विद्रोह भड़कने का प्रमुख कारण क्या था? अच्छा क्वेश्चन है ये, तो ये वेरी वेरी Important Question है, आप इसके लिए जितना चाहे टाइम ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए इसका सही आंसर करने की। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भड़कने का मुख्य कारण क्या था? ठीक है, अगर अपन इसकी बात करें मित्रों तो ये अगर यहाँ पे अगर आपको मिल, मान लो यहाँ पे अगर इसकी जगह अगर मान लो यहाँ पे सभी मिल जाता, उपयुक्त सभी, तो बिल्कुल सही है सभी भी। ठीक है, ये सभी कारण थे, ये सभी कारण क्या थे? विद्रोह करने के कारण थे, लेकिन मुख्य कारण इसमें से आपको छांटना है इन चारों में से, तो मुख्य कारण कौन सा होगा? ऑप्शन बी होगा यहाँ पे। ठीक है, अजमेर में स्थित पंद्रहवीं नेटिव जो बंगाल नेटिव इन्फेंट्री है इसको नसीराबाद भेजना और सैनिकों की तैयारी करना, तो ये मुख्य कारण है यहाँ पे जो ऑप्शन आपको दे देखिए, हालांकि यहाँ पे सभी कारण है। ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B, option B correct answer. Next, निम्न में से कौन सा स्थान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? अजमेर था, नीमच था, आऊ था, आवा था, ये जयपुर नहीं था। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? जयपुर, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज एवं जोधपुर की संयुक्त सेना को किसने हराया? अंग्रेजों की सेना को और जोधपुर की सेना को, अंग्रेजों को और जोधपुर राज्य की सेना को संयुक्त रूप से हरा दिया था। किसने हरा दिया था? ठाकुर कुशाल सिंह ने। ठाकुर कुशाल सिंह, ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा आपका ए करेक्ट आंसर, कुशाल सिंह। अति महत्वपूर्ण है कुशाल सिंह। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान निम्न में से किस ठिकानेदार ने तात्या टोपे की सहायता की थी? तात्या टोपे की सहायता किसने की थी? सलूम्बर की केसरी सिंह ने। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी, सलूम्बर के Kesari Singh, option C correct answer. Next, अठारह सौ सत्तावन में कोटा के विद्रोही नेता, तो ये कई बार आ चुका है तो इसको बार बार मैं आपका समय बर्बाद नहीं करूंगा, जयदयाल एवं मेहराब खां। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बर्टन और उसके पुत्र कहाँ मारे गए थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कोटा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ शरण दी? ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? भारत का पूछा गया, भारत का गवर्नर जनरल, भारत का जीजी कौन था? भारत का जीजी कौन था? फटाफट से कमेंट करें। भारत का गवर्नर जनरल कौन था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय? लॉर्ड कैनिंग, बिल्कुल सही आंसर, लॉर्ड कैनिंग यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। ठीक है, ये तो क्या था भारत का जीजी, और इसने अपने क्या छोड़ रखे थे? एजेंट छोड़ रखे थे, यानी कि AGG, agent to governor general. और इनके नीचे कौन थे? पीए, पॉलिटिकल एजेंट। ठीक है, जीजी तो कौन था भारत का? लॉर्ड कैनिंग। और राजस्थान में एजीजी कौन था? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। और इन्होंने भी पॉलिटिकल एजेंट अलग अलग रिश्तों में छोड़ रखे थे, वो थे पीए। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह कौन सा है?
ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह क्या है? रोटी। अगर यहाँ पे फूल की जगह अगर आपको मिल जाता कमल का फूल तो ये भी हो जाता। ठीक है, अगर दोनों ऑप्शन में मिलते तो ए व बी, ए और डी दोनों से हो जाता। यहाँ पे ओनली फॉर फूल दे रखा, आप फूल से पता नहीं कौन सा फूल है। ठीक है, तो यहाँ पे रोटी हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के राजा कौन थे? तो हो जाएगा आपका तख्त सिंह। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A Takht Singh. Next यहाँ पे के अनुसार अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पूर्णतः देशभक्ति रहित और स्वार्थी सैनिक विद्रोह था। ये किसके अकॉर्डिंग है? किसके अनुसार अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पूर्णतः देशभक्ति रहित एवं स्वार्थी सैनिक विद्रोह था? किसके अनुसार? फटाफट से कमेंट कर दे एक बार इसका सही आंसर। ठीक है, इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी होगा यहाँ पे सही answer, sir John Seeley. Sir John Seeley के अनुसार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो विद्रोह है ये देशभक्ति रहित एवं स्वार्थी सैनिक विद्रोह था। ऑप्शन यहाँ पे होगा डी सही आंसर। नेक्स्ट, जोधपुर के किस महाराजा ने अंग्रेजों का साथ देते हुए विद्रोह विद्रोहियों से युद्ध किया? तो जोधपुर का हो जाएगा आपका तख्त सिंह। नेक्स्ट है, चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के क्रांतिकारियों ने दिया? एरियनपुरा छावनी। ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? छह थी। नेक्स्ट है यहाँ पे बिथोड़ा के युद्ध में कुशाल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों की सेनाओं ने किस अंग्रेज अफसर को हराया था? ठीक है, बिथोड़ा के युद्ध में किसको हराया था? कुशाल सिंह ने। बिथोड़ा के युद्ध में कुशाल सिंह ने किस अंग्रेज को हराया था? कैप्टन हीथकोट को। कैप्टन हीथकोट। ठीक है, ऑप्शन डी। चलिए दो क्वेश्चन और करें। राजस्थान में दूसरा स्थान जहां क्रांति की शुरुआत हुई? देवली, एरियनपुरा, नीमच, नसीराबाद। ठीक है, फटाफट से आंसर कर दें। ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा सी। ठीक है, चलिए, और ये आपके सामने अंतिम क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भाग नहीं लेने वाली छावनियाँ।
एक बार सभी इसका आंसर करें। मैं आपसे कमेंट देख रहा हूँ और इसका आंसर जरूर कर दें, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है और Important Question है। 1857 के विद्रोह के समय भाग नहीं लेने वाली छावनी है ब्यावर और खेरवाड़ा। ब्यावर और खेरवाड़ा, तो राइट आंसर कौन सा जाएगा? Option D, Ramesh Devinda ji D बिल्कुल सही है। ठीक है, एरियनपुरा सॉरी है ब्यावर और खेरवाड़ा ने सैनिक छावनी, सैनिक छावनी में, छावनी भाग नहीं लिया। ये दो छावनियाँ थी जिन्होंने इसमें कोई भी भाग नहीं लिया था। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी। चलिए, तो यहाँ पे अपने अति महत्वपूर्ण 80 क्वेश्चन डिस्कस किए राजस्थान की जो 1857 की क्रांति उससे संबंधित अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक ज़रूर कर दें और कोई सुझाव आपका तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, कोई भी क्वायरी है तो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सके। ठीक है, अपन मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।